दोस्तो मैं आज आपको बताऊंगा जैसे हमारे गरों में हम विजली को किसी ट्रांस फॉरमर या फिर किसी कनेक्शन से लेकर आते हैं तो उसके लिए हम तार या केवलों का यूज़ करते हैं तो आपने देखा होगा के एक केवल में कई पतले पतले तार होते हैं इनकी जगह पर एक मौटा तार क्यों नहीं लगाया जाता इसके बिस्टेपर आज हम चर्चा करेंगे और मैं बताऊंगा आपको कि पत्रे पत्रे तार ही क्यों लगाया जाते हैं तो हम जानते हैं कि हमारे गरों में जो धारा बैती है उसको प्रत्यावर्ती धारा कहते हैं या फिर कहें हमारे गरों में जो यूज में धारा ली जाती है वो प्रत्यावर्ती धारा होती है अब प्रत्यावर्ती धारा के बारे में मैं आपको बता दूँ एक छोटी सी नौलेज कि प्रत्यावर्ती धारा तार की सतह पर बैती है किस पर बैती है तार की सतह पर बैती है तार की सतह पर बैती है प्रत्यावर्ती धारा अब इसकी सतह ये होगी इसके चारों तरफ की सतह हो जाएगी या नहीं हो जाएगी सतह अब हम अगर प्रत्यावर्तिदारा को इसमें फ्लो कराएंगे या बाएंगे तो इसकी सतह पर भाएगी तो अब सतह को भाएगी अब हम इस मोटे तार की जगह कई पतले पतले तार ले कि एक जैसे ये मेरे पास एक ball है अब ये ball है इसका प्रश्टी छित्रपल इसके चारो तरफ का होगा अब मैं इस ball को दो भागों में माट देता हूँ जैसे अगर मैं यहां से काट दूं इस ball को तो एक इधर का भाग बन जाएगा और एक इधर का भाग बन जाएगा तब इसका प्रष्टी चित्रफल ये तो एजिटे रहेगा उपर वाला अर्द गोले का जो प्रष्टी चित्रफल रहेगा जो अर्द गोलाकार भाग बचेगा इसमें दो अर्द गोले बनेगे और ये दोनों अर्दोगोलों का प्रिष्टीच छित्रफल इसको जोडने के पश्चात को लो जाएगा लेकिन अगर इसको दो भागों में बिवक्त कर दें तो जो अंदर वाला एक और प्रिष्ट होगा जो अर्दबरता का प्रिष्ट होगा जो इसमें भी बढ़ जाएगा प्रिष्टीच छित्रफल और इसमें भी बढ़ जाएगा इस प्रकार आप समझ सकते हैं कि किसी चीज को एक या एक से अधिक बागों में दो या दो से अधिक बागों में बिवाक्त करने पर उस चीज का प्रष्टी छित्रफल बढ़ जाता है इसी प्रकार जैसे हम इस तार को लें अगर या तार एक ही होता तो इसका प्रष्टी छित्रफल कुछ न कुछ होता अब हम उसी तार में से अनेग पत्रे पत्रे तार अगर हम बना दें तो उस तार जो पतले पतले तार होंगे उनका कुल प्रष्टी छित्रफल मौटे तार के कुछ प्रष्टी छित्रफल से जादा होगा अगर कुल परष्टी छित्रपल जादा होगा तो तार में जादा धारा वाएगी अगर जादा धारा वाएगी तो हम कम तारों से ही अपने गर पर जादा बजी लेगदा सकेंगे तो उसके लिए पहली बात तो जो दातू के तार हैं उनकी आवशकता जादा नहीं पड़ेगी अपेच्छाकरत एक ही तार के क्योंकि एक ही तार में पहली बात तो धारा कमा रही है दूसरी बात दातू की खेप भी जादा हो रही है या कहा हैं उसका उपयोग भी जादा हो रहा है लेकिन आपको पता है दातू भी एक सीमेट संसादन है उसकी भी बचत करना है और वो भी महेंग आता है तो इसके लिए हम दातू का कम यूज़ करें और दारा ज्यादा ज्यादा आए इसके लिए हम तारों को पतले पतले करते हुए एक केविल में सेट कर देते हैं जिससे इस तारों का कुल प्रेस्टीच तिपल एक मौटे तार की पिछा के कुल प्रेस्टीच तिपल से ज्याद इस प्रकाड इसमें जादा दारा आती है इसलिए हमारे गरों में जो केवल या डोरियां होती है उन्हें पतले-पतले तार होती है तो आप समझ चुके होंगे कि एक केवल में कितने पतले-पतले तारों के होने का कारण क्या है अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो व